जब नर्वो ना निराश सुरु मन को कि फंक्ती में इसके अर्ट और भाव विसा कर वेचन करते हैं तो मानव जीवन में जो फ़ुष होते हैं वो अपने उसी उजावन हो जाते हैं जब मनश्य निराश होता है तो उसके नर्वो ना निराश सुरु मन को फंक्ती को सुनते हैं तो ऐसा ज़सा है जैसे फोई हमें चिनौती देते हुए फुछ कह रहा हो कि तुम सामसेरे जीवन की छोटी कट्नाईयों से घबरा जाते हो तो कि तुमने अभी तक जीवन की समस्याओं का सामना करना सीखा एंने तो फुरुशों और वीतास हमारे फास है पेटाणी आवससलता से ऐसे निराश नहीं होना चाहिए हमें परेशिक्टियों का ड़क कर सामना करना चाहिए हमें एक ठिल्ड़ा से में सबगत लेनी चाहिए चुकि वे अपने गोस्ले को बिनाने में बहुत मैनद साथी है फिर तब तक नहीं हाती जब तक अपने गोस्ले को फूरा ना साथी दुशी तरस वनिश्य होता है जो छोटी छोटी बार सर निराश होकर बैड जा सा है हमें कभी में निराश रहं होना चाहिए हमें अपने लक्षे को प्राफ सनने के लिए फरीशर्य सदयक सरसे रहना चाहिए जब कोई इंसान अपने लाग या उत्रिठेने काम करता है तो वो उसका मानसिख बल होता है किसी विद्वान ने कहा है मन की हारे हार है मन की जीते जी चत्तम मनुष्य को अपने मानसिख बल पर विश्वास होता है उसे कोई भी नहीं हारा सच्था मगर जब मनुष्य निराथ हो जाता है तो भे हार जाता है इसी मानसित बलके अधार पर फंभान संकर्ण होचन हनुमान ने थज़वान शेफ को युद्ने स्याजित किया था नेपोलिय और बुरोगोविन सिंग्ली ने इसी मानसित बलके अधार पर अपने शत्रों पर विज़े प्राप की थी जब मनुष्य का मानसित रूप में आधार में आस्ता की वज़ा से घृध्धी होती है मन को हारने से कुछ शाप नहीं होता, ना ही कुछ बनता है, बनने के इस्थान पर सब कुछ फिगर जाता है शुब्दुक और सफर्था और सफर्था दोनों ही बगवान की दीवई वस्थ हुए हैं, हमें इनसे जबराना नहीं चाहिए बगवान भी उनी की साहता करता है, तो संगर से अपनी साहता करते है सोदा संद्रन हमारी तरह ही एक आंग जबती थी, उलका पैर कट गया था जिसकी वज़ा से वे नित्र एकरा में निपोर ना होसाई, मगर से भी उन्होंने इस परिस्थिती में अपने हपको अपनाया और मांसिक बलके अधार पर नित्र एकरा में सफल्चा फ्राप सरी, वह मौसम हाला, चाहे कैसे भी हो, तू आगे बर तू चलना सी, तू लगना सी, धन्यवादू